एनपीसीआई की तरफ से एक नई सर्विस को लॉन्च कर दिया गया है, जिससे आप घर बैठे अपने अकाउंट में एनपीसीआई प्लस डीबीटी को लिंक कर सकते हैं। और साथ ही साथ इसमें एक ऑप्शन भी ऐड कर दिया गया है कि अगर आपके अकाउंट में पहले से एनपीसीआई हुई है और आप उसे डीसीडिंग करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि किस तरह से आप एनपीसीआई प्लस डीबीटी को घर बैठे करेंगे। उसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना ज़्यादा समय लिए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं और आप लोगों को बताते हैं कैसे आप एनपीसीआई को लिंक कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, आपको वहां पर क्लिक करना है। जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो सीधे आप इस पोर्टल पर विजिट हो जाएंगे। पोर्टल पर आने के बाद आपको सबसे पहले चेक कर लेना है कि हमारी एनपीसीआई हुई है या नहीं। तो दोस्तों, चेक करने के लिए आपको सबसे ऊपर रिक्वेस्ट फॉर आधार सीडिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको गेट आधार मैप स्टेटस पर क्लिक करना है। जैसे आप वहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर एंटर कर देना है। उसके बाद आपको जो कैप्चा दिखाई पड़ा है उस कैप्चा को यहाँ पर एंटर कर देना है। उसके बाद आपको चेक स्टेटस पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद आपके आधार कार्ड के रजिस्टर्ड मोबाइल पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी को आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि हमारी एनपीसीआई हुई है या नहीं। जैसे कि आप सब देख सकते हो, मैपिंग स्टेटस में आपको एनेबल फॉर डीबीटी दिखाई दे रही, यानी मेरी डीबीटी एक्टिव है और जिस डेट को डीबीटी एक्टिव हुई वो डेट भी आपको दिखाई दे रही, वो बैंक भी आपको दिखाई दे रहा, सारा कुछ आपको दिखाई दे रहा है जिस बैंक से हमारी डीबीटी हुई है। तो फिलहाल मुझे करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग अपनी डीबीटी को एक्टिव कर सकते हैं, किस तरह से इनेबल कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको गेट आधार मैप स्टेटस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको पर दिखाई पड़ेगा रिक्वेस्ट फॉर आधार सीडिंग, आपको वहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप वहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर एंटर कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई पड़ा होगा रिक्वेस्ट फॉर आधार, आपको यहाँ पर सीडिंग को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको सीडिंग टाइम में फ्रेश सीडिंग को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे दोस्तों आप फ्रेश सीडिंग को सिलेक्ट करेंगे उसके बाद आपको यहाँ से अपने बैंक को सिलेक्ट करना है। तो फिलहाल मैं बैंक ऑफ बड़ौदा को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर अपने अकाउंट नंबर को एंटर करना होगा। उसके बाद इस साइड में आपको कंफर्म अकाउंट नंबर को दोबारा से रिपीट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर टिक कर देना है और यहाँ भी, भी आपको टिक करना होगा। इतना करने के बाद आपको जो कैप्चा यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है इस कैप्चा को आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। उसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन दिखाई पड़ेगी, आप इसे रीड कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सबसे नीचे आना है, आपको एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है।
जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपकी आधार सीडिंग यानी डीबीटी एक्टिव होने के लिए यहाँ पर रिक्वेस्ट हो जाएगी और आपके अकाउंट से लगभग एक हफ्ता के अंदर अंदर आपकी एनपीसीआई एक्टिव हो जाएगी। उम्मीद है आप लोगों को पता चल गया होगा कि किस तरह से एनपीसीआई प्लस डीबीटी को अपने अकाउंट के साथ लिंक कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।